स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा सात में विषय गणित का गृह कार्य, जो कि छब्बीस आठ दो हज़ार इक्कीस का है। टॉपिक है भिन्न एवं दशमलव। प्रश्न नंबर एक है, भिन्न किसे कहते हैं? भिन्न संपूर्ण के एक भाग को निरूपित करती है। एक इकाई के लिए किए गए कुल टुकड़ों को हर एवं उसमें से लिए गए टुकड़ों की संख्या को अंश कहते हैं। उदाहरण के लिए हमने एक पे निशान लगा दिया है तो ये कितना हो गया? एक बट्टे तीन। कुल कितने हैं? तीन। और एक पे एक भरा हुआ है तो एक बट्टे तीन। प्रश्न नंबर दो है, उचित भिन्न किसे कहते हैं? दो उदाहरण देकर समझाइए। ऐसी भिन्न जिसमें अंश हर से छोटा हो उसे उचित भिन्न कहते हैं, जैसे एक बट्टे तीन, चार बट्टे सात, पंद्रह बट्टे उन्नीस। इसमें देखिए अंश क्या है? हर से छोटा है। हर नीचे वाला होता है, अंश ऊपर वाला होता है। हर अब देखेंगे अंश सब में छोटा है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, अनुचित भिन्न किसे कहते हैं? दो उदाहरण देकर समझाइए। ऐसी भिन्न जिसमें अंश हर से बड़ा होता है उसे अनुचित भिन्न कहते हैं, जैसे चार बट्टे तीन, सात बट्टे पाँच। देखिए आप इसमें अंश क्या है? हर से बड़ा है, नीचे वाला हर होता है, ऊपर वाला अंश होता है। प्रश्न नंबर चार है, अनुचित भिन्न को मिश्र भिन्न में बदलिए। पंद्रह सत्रह बट्टे सात भाग दे देंगे सत्रह में सात का कितनी बार जाएगा? दो बार बचेंगे चौदह, सत्रह में चौदह गए तीन, तो इसको हम लिखेंगे दो, ये यहाँ पे लिखते हैं, और जो नीचे वाली संख्या होती है वो ऊपर और बट्टे सही में सात, तो दो सही तीन बट्टे सात मिश्र भिन्न में बदल दिया। इसी प्रकार नौ बट्टे दो को बदलेंगे, नौ में दो का भाग लगाएंगे, आठ बार चार बार जाएगा, आठ दो चौक आठ, तो नौ में से आठ गए तो एक, क्या बचा हो जाएगा मिश्र चार सही एक बटे दो। प्रश्न नंबर पाँच है, तुल्य भिन्न किसे कहते हैं और दो बट्टे तीन की पांच तुल्य भिन्न लिखिए। ऐसी भिन्न जो समान हिस्सों को दर्शाती है वह तुल्य भिन्न कहलाती है। जैसे कि दो बटे तीन, पाँच तुल्य भिन्न लिखने हैं हमें, तो दो बटे तीन के तुल्य भिन्न लिखेंगे, चार बटे छः, छः बटे नौ, आठ बटे बारह, दस बटे पंद्रह और बारह बटे अट्ठारह। तो इस प्रकार था हमारा आज का कक्षा सात का गृह कार्य। जुड़े रहिए चैनल के साथ, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।